Hello everyone, welcome to my channel Teaching Online. तो आज हम इस वीडियो में क्या देखने वाले हैं कि कैसे अपना Google account बनाया जाए laptop में, पीसी में, कंप्यूटर में। ओके, सो जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने यहाँ एक गूगल पेज खोला है। ओके, गूगल पेज पे जो आपका सर्च बार होता है उसमें आपको यही चीज़ एग्जैक्ट टाइप करनी है। सबसे पहले create a google account, इसको टाइप करते ही आपको ऐसा पेज दिखेगा। इसमें आपको जो सबसे फर्स्ट वाला ऑप्शन है इस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके पास ये पेज ओपन होगा। ओके, सो यहाँ पे अब मैं आपको सारी इन्फॉर्मेशन बताऊंगी और इसमें क्या प्रॉब्लम्स आती हैं क्या नहीं वो भी बताऊंगी। तो सबसे पहले यहाँ पे आप अपना फर्स्ट नेम डालो, जैसे मैं डालती हूँ रितिका, ओके, और मैं डाल देती हूँ Verma, okay, Ritika Verma. User name में मैं डाल देती हूँ जिस भी नाम से मुझे यूज़र नेम बनाना है, रितिका वर्मा, ठीक है, मेरे को इसी नाम से अपना यूज़र नेम बनाना है, रितिका वर्मा, और @gmail.com लिखा हुआ है। अब मैं जैसे ही पासवर्ड पे जाऊंगी, अब पासवर्ड पे मुझे बताएगा कि the user name is taken, try another. यहाँ पे प्रॉब्लम आ जाती है। तो यहाँ पे इसका मतलब ये कि आप ये नहीं ले सकते। ओके, ये यूज़र नेम लिया हुआ है, किसी और ने अपना किया होगा। अवेलेबल है ये वाला, आप यही ही जो है अपना जीमेल डाल सकते हो। तो आपको ये चूज़ करना है। कभी कभार होता है कि आपको बहुत सारे ऑप्शन आते हैं, उसमें से जो आपको पसंद है आप वो ले सकते हो। तो आपको इस पर क्लिक करना है। अवेलेबल, जो भी आपको अवेलेबल होगा, 2-3 ऑप्शन आएंगे, उसमें से अवेलेबल ये है, आप इस पर क्लिक करो। ओके, नेक्स्ट आप पासवर्ड आप जो भी डालना चाहो आप वो डाल सकते हो, कोई भी पासवर्ड आप डाल सकते हो। जैसे मैं तो कुछ भी अभी डाल दे रही हूँ, वही चीज़ कंफर्म करने के लिए आपको डाल देनी है और फिर आपको नेक्स्ट कर देना है। कंफर्म में भी आपको वही चीज़ डालनी है जो आपने अपने पासवर्ड क्रिएट करते टाइम डाली है, और आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आपको ये आपकी सेकंड प्रॉब्लम है कि यहाँ पे आपको दिखाएगा कि आपके जो पासवर्ड का कैरेक्टर होना चाहिए वो 8 कैरेक्टर होना चाहिए। तो यहाँ पे आपको 8 कैरेक्टर से ज़्यादा का आपको पासवर्ड डालना है, कोई भी छोटा नहीं होना चाहिए। ये चीज़ आपको कंफर्म में डाल देनी है।
अब आपको नेक्स्ट करना है, अब आपको ये प्रॉब्लम नहीं आएगी। और उसके बाद ये नेक्स्ट फ़ोन नंबर। कुछ लोग होते हैं कि हमें अपना फ़ोन नंबर नहीं डालना है, और तो ये ऑप्शनल भी होता है कि आप इस पर डालो या ना डालो, वो आपकी मर्जी है। Recovery email address, recovery email address का मतलब होता है कभी कभार आप अपना पासवर्ड भूल गए तो उसके लिए जो है आप पासवर्ड चेंज करते टाइम वो हेल्पफुल आता है। तो कोई भी किसी का ईमेल अकाउंट बनाओ अगर आपके घर में या किसी का भी, तो वो आप यहाँ पे डाल सकते हो। तो मैं यहाँ पे डाल देती हूँ, कोई भी किसी के आपके घर में किसी का भी कोई भी अकाउंट बनाओ जिससे आप पासवर्ड भूल जाओ तो उस टाइम पे आपको हेल्प मिल सके, वो आपको डाल देना है। अगर मैं एक बार नहीं डालती हूँ फिर देखते हैं क्या कहता है। और मंथ आपको डाल देना है, मंथ मैंने डाल दिया अक्टूबर, डे कोई भी डाल सकते हो आप। अगर आप जो है अभी डालते हो, मतलब आपका ईयर अगर आपका कम होता है तो वो आपको, मतलब आप बच्चे हो अगर, तो आपको एक और ऐड अकाउंट मांगेगा आपके पेरेंट्स का। ओके, तो अब यहाँ पे अगर मैं 1993 डालती हूँ तो मुझे ऐसा कुछ नहीं मांगेगा क्योंकि I am elder above 18 years. Okay, gender female male आपका जो भी आपको वो डालना है और आपको नेक्स्ट करना है। याद रखना अगर आपने कोई भी 2000 वाला डाला मतलब, तो वो काउंटिंग कर लेगा, और अगर देखेगा कि आप 18 से अबव हो तो ठीक है, अगर नहीं हो तो फिर वो आपको एक और साथ में अकाउंट अटैच करना पड़ेगा आपको आपके पेरेंट्स का, वो प्रॉब्लम आ सकती है। तो मेरे हिसाब से बेटर ये है कि थोड़ा ईयर पीछे का डालो 18 ईयर्स, तो वो एग्री कर लेगा। और फिर यहाँ पे कुछ टर्म्स एंड कंडीशन है, आप ये देख सकते हो पूरा, इसको I agree करते हुए आपको आगे जाना है। जैसे ही आप I agree करोगे आपका अकाउंट आपके सामने होगा। ओके, तो यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम्स थी जो कि प्रॉब्लम्स मैंने जानबूझ के की और फिर आपको सॉल्व करके दिखाई पूरी तरीके से, और फिर वैसे हमने पूरा जो है अपना अकाउंट बना लिया। Okay, it will take some time. यहाँ पे आप देख सकते हैं सक्सेसफुली यहाँ पे बोल दिया गया है welcome Ritika Verma. तो ये अकाउंट मैंने ऐसे ही बनाया सिर्फ और सिर्फ आप लोग को दिखाने के लिए। ओके, सो बस यही था इस चैनल में कि आप कैसे अकाउंट क्रिएट कर सकते हो। सो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में एक नई वीडियो के साथ। Thank you very much.